पुतिन ने अब यूक्रेन से भी बड़ा टार्गेट सेट कर लिया है। पुतिन अब यूक्रेन से आगे बढ़ना चाहते हैं और उनका लक्ष दुनिया में बहुत ही बड़ी तवाही का गवाब बन सकता है। पुतिन ने एक ऐसी संदी से हाथ खी चुलिया है जो यूरोप में युद्ध रोकने के लिए बनाई गई थी। अब दर है कि पुतिन पूरे यूरोप पर किसी भी वक्त आमला कर सकते हैं। ऐसा हमला जो सोचा ना था। ऐसा धुमाका जिसकी शौक वेव में डह गया एक बड़ा इलाका। धुमाके के बाद क्या हुआ दिल संभाल लीची। तस्वीरे बेचैन कर सकते हैं। रेस्क्यू टीम लोगों को बचाने के लिए भागती है। हर तरफ मलबा ही मलबा है। इमारती गिरी हुई है। लोग मलबे के अंदर फ़से हुए हैं। और अब जिन्दा लोगों की तलाश की जा रही है। चिला चिला कर पूछा जा रहा है कि क्या कोई जिन्दा बचा है। कौन कहां फंसा है। ये युद्धकी सबसे खतरनाक तस्वीर है। जब मौत और जिन्दगी के पीच कुछ सेकंड का वासला हुता है। मलबे में एक शक्स दबा हुआ मिलता है। बाहर निकले उसके हाथ को थाम लिया जाता है। और फिर मलबा हटाने का काम शुरू हो जाता है। पूरी कोशिश है कि किसी तरह उसे जल्द से जल्द निकाल लिया जाए। एक जिन्दगी बचा ली जाए। मलबे में दबे हुए शक्स को किसी तरह निकाल लिया जाता है। वो होश में नहीं है। लेकिन सांसे बता रही हैं कि जिन्दगी बचाई जा सकती है। रेस्क्यू में लगे लोग उसे फॉरन एमर्जेंसी ट्रीटमेंट के लिए ले जाते हैं। ये है युद की सबसे भय किया वे तस्वीर और रूस की फॉज बता रही है कि युक्रीन का जो हाल हुआ है वो पूरे यॉरप का खुछ सकता है। क्योंकि पते ने अब पूरे यॉरप में टाइम बंप फिट करने का वैसला किया है। क्या ऐसा बंप लंदन में फिट किया जाएगा? क्या ऐसा बंप पैरिस में लगाया जाएगा? क्या बर्लिन में भी इसी बंप की टिक-टिक वाली आवाज सुनाई देखी? क्या इटली की राजधानी रोम भी पुतिन की निशाने पर है? क्या ये टाइम बंप वेल्जियम से लेकर चेगन राज्य में भी लगाया जाएगा यॉरप के बड़े-बड़े शेहरों से लेकर छोटे देशों जैसे एस्टोनिया, लाटिया, लिथवानिया और युक्रीन की मदद करने वाले स्लोवाकिया से लेकर दिन्मार्क में भी फिट किये जाएंगे It was our solidarity which improved our position. Solidarity amongst the EU and NATO and with our partners. In response to Russia's full-scale invasion on Ukraine, NATO allies increase their presence on the eastern flank and we will continue to do so also through the decisions we take at the NATO summit in Vilnius next month. एक बड़ी हथियार संधी तोड़ने का फाइनल फैसला कर लिया है। इस संधी का नाम है CFP, यानी Treaty on Conventional Armed Forces in Europe. 1990 में हुई CFP संधी के मुताबिक, यॉरप में नेटो और सुवेट दौर के देश एक तैत आदाद से ज्यादा हथियार नहीं रख पाएंगे। इनमें टैंक भी होंगे, तोब भी होंगी, हेलिकाप्टर और फाइटर जेट भी होंगे, ताकि यॉरप में सैनाओं के बीच संतुलन बना रहे और युद्ध की नौबत ना आए। लेकिन अब इस संदी से पूरी तरह बाहर निकलने के पाद, पुतिन के हाथ खुल चुके हैं, पुतिन अब बड़ा फैसला ले सकते हैं, पुतिन अब और खतरनाथ हो चुके हैं, पुतिन क्या करेंगी, इसे लेकर यॉरप के बड़े-बड़े देशों की राजधानी में खौफ पसरा है, यॉरप के बड़े-बड़े शेहरों में पुतिन के फैसले ने टाइम बम फ्ट कर दिये हैं, ये बम फटे तो पुरा यॉरप फटेगा, ये बम फटे तो हजारों लाखों जान जाएंगी, पुतिन के फैसले का सबसे बड़ा शिकार इस वक्त जो शेहर बन सकते हैं, उनके बारे में जान लीजिए, क्योंकि पुतिन को तबाख करने के लिए जिन हथ्यारों का इस्तमाल जिलिंसकी कर रहे हैं, वो इस वक्त यूरप से ही आ रहे हैं, अमेरिका तो बड़ी फंडिंग कर रहा है, हथ्यार और उनका सप्लाई रूट यूरप ही बना हुआ है, और इसी बात से पुतिन को सबसे ज्यादा नफरत हो गई है, पुतिन अब बदला लेना चाहते हैं, और वो ऐसा करते वाक्त पूरे यूरप पर आग बरसाना चाहते हैं, पुतिन के फैसले का सबसे बड़ा असर लंदन पर पढ़ सकता है, ऐसा हुआ तो ये शेह पुतिन के फैसले का असर बर्लिन पर पढ़ सकता है, पुतिन का धमाका पैरिस में भी देखने को मिल सकता है, ऐसा ही हमला रोम में भी हो सकता है, पुतिन के इस गुसे की बड़ी वजा है, इसके बारे में वो पूरे नेटो को बार बार आगाह करते रहे हैं, लेकिन अब तक नेटो नहीं माना है, इसलिए पुतिन के टारगेट पर यॉर्प के चार देश हैं, ब्रिटन, फ्रांस, इटली और जर्मनी, इन्ही चार देशों से जेलिंस्की ने युद्ध का चंदा इकठा किया है, हाल ही में जेलिंस्की ने यॉर्प के चार देशों का एक्सप्र हालकि इस दोरे से पहले ही जेलिंस्की को स्ट्रॉम शेडो मिजाइल मिल चुकी थी और अब तक जेलिंस्की इस क्रूज मिजाइल से कुछ खास नहीं कर पाए हैं, अब देखिए जेलिंस्की को जर्मनी से मिली तूप का खतरनाक रूप, रूस के ठिकानों पर आग के गू यह पकमूत का वोप बचा-खुचा इलाका है, जहां जेलिंस्की की फॉज अब भी मौजूद है, और यहां जर्मनी की इस तूप ने रूस के आगे घुटने टेकने से इंकार कर दिया है, यह तोप एक मिनट में एक सो पचपन एमेम के नौ डूले दाग सकती है, इसकी फ माउंट करके बनाई काई है पुतिन ने हथियार संदी, CFE यानी Treaty on Conventional Armed Forces in Europe को तोड़ने का पैसला किया, तो इस से होगा क्या, उतरी यॉरप में नौडिक देशों को आशंका है कि रूस अपने मेन लैंड के साथ साथ कलिनिन ग्राथ में बड़े पैमाने पर हथियार इकठा कर सकता है, और इसी जगा स से पूरे यॉरप पर बंबारी हो सकती है, क्योंकि संदी से निकलने के बाद पुतिन जितने चाहें हथिया, यॉरप के पीचो बीच अपने इस इलाखे में रख सकते हैं, कलिनिन ग्राथ से स्वीडन की दूरी 870 किलोमेटर है, कलिनिन ग्राथ से डेन्मार्ग की हवाई दूरी 514 किलोमेटर है, कलिनिन ग्राथ से फिनलेंड 1000 किलोमेटर दूर है, वहीं कलिनिन ग्राथ से नॉर्वे की दूरी 818 किलोमेटर है, इस वक्त डेन्मार्ग को भी रूस रूस से परमानू खत्रा सता रहा है। जब से रूस ने बेरेंच और नॉर्वीजियन सागर में 14 घंटे से ज्यादा देर तक नूकलर बम वर्शक उड़ाएं हैं। तब से नॉर्डिक देश साफधान हो गए है। रात के अंधेरे में रूस की नूकलर बॉमर की उड़ान को यॉरप परमानू युद्ध की सीधी चैदावनी के दोर पर देख रहा है। ये हवाई हमले कर सकता है। मिजाईल अटैक कर सकता है। कलिनिन ग्राथ बाल्टिक सागर से लगा इलाका है। रूस की नौसेना के बाल्टिक सागर बेड़े का मुख्याले भी कलिनिन ग्राथ में है। कलिनिन ग्राथ 223 किलोमेटर के इलाके में फैला है। ऐसा माना जाता है कि कलिनिन ग्राथ में रूस ने परमानू हत्यार लग ऐसे में अगर नौडिक देशों से रूस का युद्ध हुआ तो उन्हें आशंका है कि रूस इस बेश से परमाणू हमला तक कर सकता है। कि वो मजूदा सिस्टम को फिर से पर्क है। कि रूस के बाद तो पुतें किसी चीज को भी पर्दाष्ट नहीं कर पा रहे है। और अब वो पुरे यॉरॉप को बहुत ही खतरनाक सजा देना चाहते है। पुतें के गुसे को यॉरॉपीय संग धिरे-धिरे समझने लगा है। युके एक दिप्लमाट जोसेफ बॉरल की एक बात रॉसे समझेगा। लुपाल, कि अईतली को एक मते है। कि अवरूनी को युके बाते हैं। कि अ कि वह को प्राप्षों नचे लगर ऑंके बॉपादा बॉसे सब्सके कि को बॉसेफ में लुपादी कि भुटें पुटें का मॉखसर एष इस लुबसे लुपा हैं, कि पुतिंग का मकसद इस यूद को जीतना है वो तब तक बाच्चीत नहीं करेंगे जब तक वो जीत नहीं जाएंगे इस वक्त यूकरेन का यूद बहुत ही खतरनाक दोर में पहुँच चुका है खतरा पूरे यूरप पर मंडरा रहा है इस युद को डेर साल पूरे होने वाले है लेकिन क्या युद रुकेगा क्या ये हमले थमिंग ऐसा बिलकुल भी नज़र नहीं आ रहा है दोनों तरफ हजारों या कहें के लाखों सेनिकों की जान जा चुकी है दुश्मन को ज्यादा से ज्यादा नुकसान पहुंचाने का दावा दोनों तरफ से किया जा रहा है